Hello everyone, welcome to bpsc Adda. BPsc Adda पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अप्रैल 2021 के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उन सभी को कवर करेंगे। भाई जॉब लेना है तो इन current affairs को आपको करके ही जाना है एग्जाम में, चाहे आगे आने वाले जितने भी एग्जाम कंडक्ट किए कराए जाएंगे, अगर अप्रैल महीने में से क्वेश्चन बनता है तो इन सारे क्वेश्चन को आपको देख के जाना है। ये सारे के सारे फाइव स्टार क्वेश्चन हैं, अर्थात इसकी पूछे जाने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। तो भाई चलिए रट लेते हैं इन सारे क्वेश्चनों को। ये सारे क्वेश्चन जो हैं BPSC, UPSC, UPPCS, JPSC, SSC या railway किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो उन सभी के लिए यूजफुल होगा। तो आइए देखते हैं, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसने जीता है? बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 जो है लुइस हैमिल्टन ने जीता है। तो इस प्रश्न का आंसर होगा लुइस हैमिल्टन। अगला प्रश्न है, अटल इनोवेशन मिशन के नए निदेशक किसे बनाया गया है? ठीक है, अटल इनोवेशन मिशन के नए निदेशक किसको अपॉइंट किया गया है? तो चिंतन वैष्णव को बनाया गया है। ठीक है, अटल इनोवेशन मिशन के नए निदेशक किसे बनाया गया है? चिंतन वैष्णव को बनाया गया। आप हमारे साथ आंसर बोलिए तभी आपको याद रहेगा। अगला है, वित्तीय समावेशन सूचकांक अर्थात फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स वार्षिक रूप से जारी करने की घोषणा किसने किया है? देखो क्वेश्चन में डायरेक्ट रहेगा कि वित्तीय समावेशन इंडेक्स इनमें से किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है, तो आंसर होगा खटाक से हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। किसके द्वारा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। अगला प्रश्न है, अगला है सुपेस। ठीक है, याद रखिए सुपेस क्या है, ऐसे ही रहेगा क्वेश्चन। सुपेस का संबंध इसमें से किससे है? देखिए सुपेस जो है, सुपेस का फुल फॉर्म होता है Supreme Court portal of assistance in courts efficiency. क्या होता है? Supreme Courts portal of assistance in courts efficiency. ठीक है, और यह है क्या? यह है सुप्रीम कोर्ट का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संचालित होने वाला शोध पोर्टल। ठीक है, क्या है ये? सुप्रीम कोर्ट का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संचालित होने वाला शोध पोर्टल है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला क्रिकेट कमेंटेटर जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम बताना है आपको। देखिए भारत की पहली क्रिकेट महिला जो कमेंटेटर थी वो थी चंद्रा नायडू। कौन थी? चंद्रा नायडू। और ये किनकी बेटी थी? ये भारत के प्रथम टेस्ट कप्तान सी के नायडू की बेटी थी। ठीक है, तो चंद्रा नायडू इस प्रश्न का आंसर होगा। अगला देखते हैं। अगला है, सीआरपीएफ द्वारा शौर्य दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, सीआरपीएफ के द्वारा शौर्य दिवस कब मनाया जाता है? देखिए सीआरपीएफ प्रत्येक वर्ष 9 अप्रैल को शौर्य दिवस मनाता है। ठीक है, वेल्लोर डेज बोलते हैं इसको, वेल्लोर अर्थात शौर्य, डेज अर्थात दिवस। तो सीआरपीएफ शौर्य दिवस कब मनाता है? 9 अप्रैल को मनाता है। अगला देखते हैं, देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? देखिए देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2020 जो है आशुतोष भारद्वाज को दिया गया है। किसको दिया गया है? आशुतोष भारद्वाज को दिया गया है। अगला देखते हैं, देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जी मीटिंग की वर्तमान अध्यक्षता किसके द्वारा किया जा रहा है? 2021 में जितने भी जी ट्वेंटी की मीटिंग होगी वो सारे के सारे किसके द्वारा किया जाएगा? इटली के द्वारा किया जा रहा है। किसके द्वारा किया जा रहा है? इटली के द्वारा किया जा रहा है। वहीं अगर 2022 की बात करें तो वो 2022 में सारे के सारे होस्टिंग जो है वो इंडोनेशिया के द्वारा किया जाएगा। और 2023 में किसके द्वारा किया जाएगा? 2023 में अपना प्यारा भारत के द्वारा किया जाएगा। किसके द्वारा किया जाएगा? भारत के द्वारा किया जाएगा। तो फिर से एक बार रट लो इसको, जी ट्वेंटी मीटिंग की 2021 में जितने भी मीटिंग आ जाए आपको एग्जाम में, चाहे वो पर्यावरण से संबंधित हो, वित्तीय से संबंधित हो, किससे भी संबंधित हो, वो सारे का आंसर इटली होगा, ठीक है। और अगर 2022 में ये रहेगा तो 2022 में कौन है? इंडोनेशिया। और भारत कब करने जा रहा है? तो 2023 में करने जा रहा है। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न है एग्जाम वॉरियर पुस्तक किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? देखो भाई काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम वॉरियर जो है वो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो इसको याद रखिए। अगला देखते हैं, अगला है छत्तीसगढ़ वीरणी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? भाई छत्तीसगढ़ वीरणी पुरस्कार से दूती चंद को सम्मानित किया जाएगा। और ये दूती चंद कौन है? दूती चंद धावक हैं, ठीक है। दूती चंद का संबंध किस खेल से है? तो धावक हैं। वैसे स्टूडेंट जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं उनको इस सारे के सारे प्रश्न आते होंगे, तो आप सिर्फ और सिर्फ मैं उनको रिवीजन करवा रहा हूं। आपको भी, आपने पहले भी पढ़ा होगा ये सारे के सारे क्वेश्चन, तो आप रिवीजन पर्पज से इसको देखिए और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करते रहिए, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं। अगला है हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल के द्वारा दुनिया का पहला, ठीक है याद रखिएगा, दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर आधारित, अर्थात माइक्रो सेंसर पे बेस्ड जो है विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर, ठीक है, क्या है? विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर, जिसको हम बोलते हैं एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर लॉन्च किया गया है। उसका नाम क्या है? आपको उसका नाम बताना है, ईटीडी, एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर, दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर। देखो ये किया गया है नैनो स्निफर के द्वारा। किसके द्वारा? नैनो स्निफर के द्वारा, ठीक है। और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? रमेश पोखरियाल के द्वारा। तो आपको इसका नाम है याद रखना है नैनो स्निफर, ठीक है। ईटीडी एक्सप्लोसिव ट्रेस डिवाइस का नाम क्या है? नैनो स्निफर है। और ये मात्र 10 सेकंड में, ठीक है, मात्र 10 सेकंड में कोई भी एक्सप्लोसिव होगा तो उसको डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है, इसकी खासियत है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है अंबेडकर जयंती कब मनाया जाता है? ठीक है, अंबेडकर जयंती प्रत्येक वर्ष 14 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 14 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अच्छा, अंबेडकर कौन थे? अंबेडकर जिसको भारत के संविधान का पितामह बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? भारत के संविधान का पितामह बोलते हैं अंबेडकर को।
अगला है, हाल ही में सर रिचर्ड हैडली पदक से किसे सम्मानित किया गया है? देखो सर रिचर्ड हैडली जो है उससे केन विलियमसन को सम्मानित किया गया है। किसको सम्मानित किया गया है? केन विलियमसन को। अगला है, नाडा के नए महानिदेशक किसे बनाया गया है? नाडा के नए महानिदेशक जो है वो सिद्धार्थ लोंगजाम को बनाया गया है। किसको बनाया है? सिद्धार्थ लोंगजाम को बनाया है। और नाडा का मतलब क्या होता है? National anti doping agency. क्या होता है? National anti doping agency. ठीक है, नाडा के नए महानिदेशक किसे बनाया है? सिद्धार्थ लोंगजाम को। भाई अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन को इसलिए प्रेस कीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो हम इस चैनल पर अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। ठीक है, तो आगे देखते हैं। अगला है पोइला बैसाख। ठीक है, पोइला बैसाख का संबंध किस राज्य से है? देखिए पोइला बैसाख जो है बंगाल का नववर्ष है, न्यू ईयर जिसको बोलते हैं। तो पोइला बैसाख का संबंध किस राज्य से है? बंगाल से है। अगला देखते हैं, ई सेंटा क्या है? ई सेंटा एक एक्वा किसान, एक्वा समझते हैं जो वैसा खेती जो जल में होता है। ठीक है, तो एक्वा किसानों के लिए एक इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस है। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस है। तो एक्वा किसानों के लिए अगर क्वेश्चन इस तरह से दे दे कि एक्वा किसानों के लिए इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस का नाम बताइए, तो उसका नाम क्या है? ई सेंटा है। ठीक है, क्या है? ई सेंटा है। और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? पीयूष गोयल के द्वारा लॉन्च किया गया था। अगला देखते हैं, पोषण पर डिजिटल कोर्स। ठीक है, पोषण पर डिजिटल कोर्स पोषण ज्ञान किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पोषण पर डिजिटल कोर्स जो है नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, स्किप मत कीजिए, स्किप कीजिएगा वीडियो को तो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छोड़ दीजिएगा। ठीक है, अगला देखते हैं, भारत ने गगन मिशन पर सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? फ्रांस के साथ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए गगन मिशन जो है, गगनयान मिशन जो है भारत का, वो 2022 में लॉन्च किया जाएगा। और गगनयान मिशन में क्या है? मैनमेड जो ये मिशन है और इसमें अंतरिक्ष में आदमी को भेजा जाएगा। ये भारत के द्वारा जो मिशन लॉन्च किया जाएगा और ये फ्रांस के साथ भारत ने समझौता किया है इसके पर हेल्प के लिए। अगला देखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स क्या है? एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान क्या रहा? देखिए एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स जो है उसमें भारत का स्थान उनचास रहा। क्या रहा? 49 रहा। और ये जारी किसके द्वारा किया जाता है? इस बार जो है ये इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट EIU और फेसबुक फेसबुक जो है इन दोनों के द्वारा लॉन्च किया गया है, E I U economic intelligence unit plus Facebook, ये दोनों मिलकर ये इसको जारी किया है। किसको? एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स, और भारत का स्थान उसमें रहा 49। और इस सूची में शीर्ष पर कौन रहा? तो शीर्ष पर रहे स्वीडन। तो याद रखिए एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स जो है किसके द्वारा जारी किया जाता है? द इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट और फेसबुक के द्वारा। और भारत का स्थान क्या रहा? 49। और इस सूची में स्वीडन जो है वो शीर्ष पर रहा। तो इतना याद रखिए इससे। अगला प्रश्न है, अभ्यास खंजर किन दो देशों के बीच मिलिट्री एक्सरसाइज है? ठीक है, अभ्यास खंजर जो है भारत और किर्गिस्तान के बीच मिलिट्री एक्सरसाइज है। किसके बीच है? भारत और किर्गिस्तान के बीच मिलिट्री एक्सरसाइज है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सुरेश रैना की आत्मकथा believe what life and cricket taught me. ठीक है, तो पहले तो ये प्रश्न बनता है कि सुरेश रैना की आत्मकथा का नाम क्या है? What believe what life and cricket taught me इसका नाम है। किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये सुरेश रैना और भारत सुदर्शन के द्वारा। किसके द्वारा? सुरेश रैना और भारत सुदर्शन के द्वारा। अगला प्रश्न है, स्पेस एक्स क्रू टू किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ठीक है, स्पेस एक्स क्रू टू जो है वो नासा का है। किसका है? नासा का है। और इसमें चार क्रू को स्पेस में भेजा जाएगा। जो अंतरिक्ष एजेंसी है, इंटरनेशनल स्पेस एजेंसी, वहाँ चार क्रू को भेजा जाएगा इसमें स्पेस एक्स क्रू में। नेक्स्ट, भुगतान, डिजिटल भुगतान के लिए एलआईसी ने, ठीक है, जो डिजिटल पेमेंट होता है उसके लिए एलआईसी ने किसके साथ साझेदारी किया है? देखिए, डिजिटल भुगतान के लिए एलआईसी ने पेटीएम के साथ भुगतान किया है, अर्थात पेटीएम के साथ साझेदारी किया है। तो एलआईसी का जो साझेदारी है वो पेटीएम के साथ। ऑप्शन में आपको पास इस तरह से रहेगा कि डिजिटल पेमेंट के लिए एलआईसी ने इनमें से किसके साथ साझेदारी किया? Option A Google Pay, option B PhonePe, option C Paytm. आपका आंसर क्या होगा? पेटीएम। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, किस देश ने वित्तीय फर्मों के लिए दुनिया का पहला जलवायु परिवर्तन कानून बनाया है? देखिए, वित्तीय फर्मों के लिए दुनिया का पहला जलवायु परिवर्तन कानून जो है वो न्यूजीलैंड ने बनाया है। किसने बनाया है? न्यूजीलैंड ने बनाया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस अर्थात नेशनल सिविल सर्विसेज डे। याद रखिए, सिविल सर्विसेज डे कब मनाया जाता है? देखिए, सिविल सर्विसेज डे प्रत्येक वर्ष 21 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल को। अगला है, क्यूबा के नए राष्ट्रपति कौन बने? देखिए, राउल कास्त्रो के बाद क्यूबा के नए राष्ट्रपति जो है डियाज कैनेल बने। कौन बने? डियाज कैनेल। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्यूबा के नए राष्ट्रपति कौन बने? डियाज कैनेल बने। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट आ रहा है। देखिए, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, देखिए सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है इसमें, कोई भी इस तरह का प्रश्न नहीं शामिल किया गया है जिसके पूछने की संभावना न के बराबर हो। सारे के सारे जो प्रश्न हैं इसी में से आपको अगर अप्रैल महीने से क्वेश्चन पिकअप किया जाता है तो यहीं से क्वेश्चन पिकअप किया जाएगा।
वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान क्या रहा? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का स्थान एक सौ बयालीसवां रहा। क्या रहा? एक सौ बयालीसवां। और वर्ल्ड प्रेस इंडेक्स में शीर्ष पर कौन रहा? तो नॉर्वे रहा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, world press freedom index, world press freedom index में भारत का स्थान एक सौ बयालीसवां और इसमें शीर्ष पर नॉर्वे रहा। और यह रिपोर्ट जो है किसके द्वारा जारी किया जाता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, उसी के द्वारा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया जाता है। प्रत्येक वर्ष world press freedom index reporters without border के द्वारा जारी किया जाता है। ऑलरेडी पूछा जा चुका है UPSC में, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर जो है क्या जारी करता है? तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। ठीक है, तो भारत का स्थान उसमें क्या रहा है? एक सौ बयालीसवां। और इस इंडेक्स में शीर्ष पर कौन रहा? तो नॉर्वे। अगला देखिए, प्लास्टिक कचरे को महासागरों में प्रवेश से रोकने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो जर्मनी के साथ समझौता किया है। भाई प्लास्टिक कचरा समुद्र में जा रहा है जिससे मराइन पॉल्यूशन फैल रहे हैं, तो इससे रोकने के लिए भारत ने जर्मनी के साथ सहयोग किया है। ठीक है, जर्मनी के साथ समझौता किया है, तो इस प्रश्न का आंसर होगा जर्मनी। अगला देखते हैं, अगला है हाल ही में ITBP water sports and adventure institute का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ठीक है, हाल ही में ITBP water sports and adventure का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो टिहरी में किया गया। और टिहरी कहाँ है भाई? उत्तराखंड में है। हाल ही में आईटीबीपी ने water sports and adventure institute, ठीक है, किसका इंस्टीट्यूट का उद्घाटन कहाँ किया? तो टिहरी। और टिहरी कहाँ है? उत्तराखंड में है। चलो आगे देखते हैं। अगला है माउंट अन्नपूर्णा पर फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला। कोई भी चीज पहला हो तो उसे पक्का याद रखना, ठीक है। माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बना है? तो पहली भारतीय महिला बनी है प्रियंका मोहिते। नाम याद रखिए, प्रियंका मोहिते महाराष्ट्र की हैं। और माउंट अन्नपूर्णा जो है कहाँ पर है? नेपाल में। और इसकी ऊंचाई 8000 से ऊंच ज़्यादा, लगभग 8091 मीटर, ठीक है, तो इसको याद रखिए। अगला प्रश्न है, नासा, नासा ने अपनी एनएनजीटी हेलीकॉप्टर, एक हेलीकॉप्टर का नाम है इनजेन्यूटी, ठीक है, किस ग्रह पर भेजा है? देखिए नासा ने अपने इनजेन्यूटी हेलीकॉप्टर जो है मंगल ग्रह पर लॉन्च किया है। कहाँ लॉन्च किया है? मंगल ग्रह पर। तो सबसे पहले तो इसको याद रखना है, इनजेन्यूटी हेलीकॉप्टर का संबंध किससे है? तो नासा से है। और किस ग्रह पर भेजा है? तो मंगल ग्रह पर भेजा है। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पर्यावरण से संबंधित प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? देखिए प्रत्येक वर्ष पृथ्वी दिवस जो है 22 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? अर्थ डे जो है प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहा है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा प्रकाशित ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स क्या है? ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान क्या रहा? देखिए ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का स्थान रहा सतासीवें स्थान पर रहा भारत में, और इसमें शीर्ष पर कौन रहा? तो स्वीडन रहा। ठीक है, तो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। भारत का स्थान क्या रहा था? भारत एटी सेवन्थ प्लेस पर रहा और स्वीडन इस सूचकांक में शीर्ष पर रहा। अगला देखते हैं, अगला है परसिवरेंस रोवर का संबंध किससे है? भाई देखो, वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करते रहिए। ठीक है, परसिवरेंस रोवर का संबंध किससे है? तो नासा का मंगल मिशन से है। परसिवरेंस रोवर का संबंध किससे है? तो नासा का मंगल मिशन है ये। ओके, अगला देखते हैं, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अभ्यास वरुण किन दो देशों के बीच नौसैनिक अभ्यास है? ये भारत और फ्रांस के बीच है। bpsc में क्वेश्चंस इस तरह से पूछा गया था, किस तरह से कि कोई भी एक्सरसाइज दे दिया और पूछा गया कि वो नौसैनिक अभ्यास था, नौसेना का अभ्यास था कि आर्मी का अभ्यास था कि एयरफोर्स का अभ्यास था, तो काफी माइन्यूटली क्वेश्चन पूछा गया था। याद रखिएगा, सिर्फ ये मिलिट्री एक्सरसाइज और देशों को याद नहीं रखना है, क्या वो आर्मी का एक्सरसाइज था, एयरफोर्स का एक्सरसाइज था या नेवी का एक्सरसाइज था, ये भी याद रखना है। ठीक है, bpsc में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ लिया गया है इस तरीके से, तो ध्यान रखिए। वरुण जो है वो भारत और फ्रांस के बीच नौसैनिक अभ्यास है। क्या है? भारत और फ्रांस के बीच नौसैनिक अभ्यास है। अगला, ई पंचायत पुरस्कार 2021 किस राज्य ने जीता है? देखिए ई पंचायत पुरस्कार 2021 जो है वो उत्तर प्रदेश ने जीता है। किसने जीता है? उत्तर प्रदेश ने जीता है। अगला, अगला है Python 5 air to air missile का सफल परीक्षण किसके द्वारा किया गया है? देखिए Python 5 air to air missile जो है फाइव जी, फाइव जनरेशन का, फिफ्थ जनरेशन का मिसाइल है और इसको इंडियन का जो इंडिजिनस एयरक्राफ्ट है, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस, उससे इसका सफल परीक्षण किया गया है और ये डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है। किसके द्वारा विकसित किया है? डीआरडीओ के द्वारा। मिसाइल का नाम क्या है? पाइथन 5। क्या है? पाइथन 5। दो चार बार बोलिए, याद हो जाएगा। तो भाई आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलिएगा और लाइक बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा। Thank you.